आप जिनसे प्यार करते हो उन्हें सिर्फ खुश देखना चाहते हो उन्हें कि खुशी के अलावा कुछ भी मैटर नहीं करता हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको माय लओ ये 2021 की एक चाइनिज रोमांटिक मुवी एक्सप्लेंट करने वाला एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी मुवी है तो अंदग इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो अचा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किसी दरीक है एक्सप्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार होती है और हम अमारे मेन गारेक्टर जाओ को देखते है जो एक स्विमिंग इंस्ट्रक्टर है आज उसे अपने हाइस्कूल की गल्फरेंड का लेटर मिलता है उसका नाम था यंग अब उसे अपने high school के days याद आते है जब वो high school में था तो बहुत ये नालाइक student हुआ करता था हमेशा उसके teacher उसे बहुत डाटते थे अपने classmates के साथ भी उसकी बंती नहीं थी हमेशा बहुत जगड़े करता रहता था एक दिन जब उसका इसी तरीकी से छगड़ा चल रहा था तभी अचानक से उसके सामने यंग आई उसे देखते ही उसे उसे प्यार हो गया वो बेचारा मार खाते-खाते भी हस रहा था उसे punishment देने के लिए ऑफिस में बुलाय जाता है तभी वहाँ पर यंग आई यंग का अभी अभी यहाँ पर ट्रांसफर हुआ है तो यहाँ क्यों न्यूश्टूरंट थी जगड़ा उसे बात करना चाहता था उसके पास आया और कहता है अगर तुम्हें यहाँ पर किसी भी हेल्प की ज़रुत हो तो मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हो यंग ने जाओ की फटी हुई पैंड दिखा कर गा कि तुम पहले अपने खुद की हेल्प करो फिर मेरी हेल्प करना वो बहचारा उस पर कोई भी इंप्रेशन जमानी पाया था यंग इतनी सुन्दर थी कि स्कूल के सब लड़कों को बहुत पसंद आती थी स्कूल के स्विमिंग टिंग का कैप्टन में यंग को पसंद करने लगता है जब जाओ यंग के साथ था तब यंग को उस कैप्टन ने अप्रोश किया अपनी स्विमिंग की ट्रॉफी दिखा कर उसे डिनर के लिए बोचता है पर यंग उसे मना कर देती है यंग ने जाओ से का कि यहां से बाहर चलते है जाओ तो बहुत ही खुश हो गया था यंग उसे एक रेश्टराण में लेकर आई जाओ अपना इंप्रेशन जमाने के लिए उसे कहता है तुम्हारे बहले मेरी फाइव गर्फरेंड्स थी यंग उसे थोड़ा भी सिरियसली लेती नहीं और भाव भी नहीं देती अगली दिन फिर से कैप्टन ने यंग को छेड़ने की कोशिश की तो जाओ में और उसमें फाइट हो गई थी फाइट के बाद रेश्टरांट में आकर जाओ यंग से कहता है तुमने अगर सब को पता दिया कि मैं तुम्हारा बॉइफरेंड हू तो तुम्हें कोई भी परेशान नहीं करेगा यंग कहती कि तुम बहुत फाइट करते हो मुझे फाइट करने वाले लड़के पसंद नहीं है जाओ ने कहा कि अगर मैंने फाइटिंग छोड़ दी तो फिर क्या यह दोनों बात ही कर रहे थे तबी कैप्टन फिर से यहाँ पर वापस आ गया वो उने फिर से तकलिव देत इससे पहले यंग ने उसे कहा कि जाओ मेरा बॉइफ्रेंड है इस बात पर कैप्टन बिल्यू नहीं करता अगली दिन जब यह दोनों स्कूल में आए तो जाओ के उपर उसने मिल फेका अब यंग के लिए जाओ उसे फाइट नहीं कर सकता उसके पास गया और कहा क्या तु कुछ भी मजा नहीं आएगा कैप्टन बुशता है तो अब हम फिर क्या करेंगे जाओ कहता है हम स्विमिंग की कॉम्पिटिशन लगा सकते हैं कैप्टन ने उसे डील दी कहा कि अगर मैं जीच जाता तो यंग को एक पोस्ट कार्ड अपने पीट पर रखना पड़ेगा इस इन दिनों में वो यंग का अच्छा फ्रेंड भी बन गया था एक दिन जब दोनों रेश्टार्ण पर आये तो वो बन था वही बेटकर बाते करते हैं यंग ने जाओ से पूछा तुम उने फ्यूचर के बारे में सिरियस क्यों नहीं हो क्या तुम हमेशा स्विमिंग करना अचाते हो जाओ कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जाओ के बास सचुच में अपने फ्यूचर के बारे में कुछ भी प्लान नहीं थे यंग कहती कि मेरा गोल है मुझे फैशन डिजाइनर बनना है और इसके लिए बहुत ही हाट मेनत करती हैं बाते करते-गरते इनकी टीचर निने देख लिया स्कुल बंकर कर यह आये होए थे तो वेसे भागने लगे अचानक से बारी शुरू होगे जाओ यंग को हाथ पकड़ कर अपने घर लेकर आता है कपड़े सुखाते हुए यंग ने जाओ का रूम देखा उसमें उसे एक पॉन की सीडी मिलती है जाओ केता कि तुम सब लोगी कब से देखते हो जाओ ने कहा कि रात में 11 बजे के बाद हम देखने लग जाते हैं यंग एक्च्वल में उसका एज पूछ रही थी तो इस बात पर वो बहुत अस्ती है इस पर उसका बहुत मजाक लेती है वैचारे जाओ को बहुत इंबरेसिंग लगा थ अब अगले दिन इनका स्विमिंग का कॉंपटिशन था इसमें जाओ ने बहुत फाइट दी फिर भी कैप्टन ही जीता था अब यंग को इसके बैक पर कि वो कैप्टन की गल्फेंड ऐसा लिखना पड़ेगा उसने ओल्डेडी लिखका रखा था पर जाओ के साथ हसी खु इनकी लाइख हमेशा ऐसी ही रहे अचानक से यंग ने हाइवे पर अपने फादर की कार देखी और इसे बहुत ही जादा डिस्टब हो गए अगले दिन वो स्कूल भी नहीं आई साव उसके लिए परिशान हो गया और रात में उसके घर आ जाता है घर पर उसने देखा कि य यंग और इसकी मदर रो रही थी यंग के फादर ट्रंग थे और उन्हें से बचने के लिए इस टाउन में वो आये हुए थे जाव ने सब देख लिया तो यंग उसे जाने के लिए कहती है रात में यंग ने जाओ को कॉल लागया वो कहती है मुझे नहीं लगा था कि मेरे फादर हमें इतनी जल्दी ढूंड लेंगे वो जाओ से मिली जाओ उसकी लाइफ में इसके लिए थैंक फूल थी इसके बाद फिर से और ट्रांसफर होकर इस टाउन से चले गए थे इस फोन कॉल के बाद भी बारिश में जाओ से ढूनने के लिए निकल पड़ा था और उस के बास आइफोन का न्यू मॉडल था तो उसे वो दिखाता है इसमें जाओ अलग-अलग पिक्चर देख रहा था उसकी उनियोसिटी के उसमें उसे यंग दिखिए उससे देखकर वो बहुत खुश हुआ एक्साइटेड हुआ अब वो डिसाइड करता है यंग जिस उसे एडमिशन मिल ही जाता है उसे वो यूनियोसिटी में हर जगा पर ढूंड रहा था फाइनली उसके वो सामने आके वो इमेजिन करता है कि यंग उसे देखते ही गली लगा लेगी पर इसा कुछ भी नहीं होता वो तो फर्स टाइम में उसे पहचान भी नहीं पाता है ज इस वज़े से उसने गल्स की टीम में साइन अप कर लिया था यंग उसके लिए बुरा लगता है और हो गहती है मेरा आल्रीडी एक बॉइफ्रेंड है बैचारे जाओ को बहुत बुरा लगा अपने फ्रेंड से उसने यंग के बॉइफ्रेंड के बारे में इनफॉर्मिशन निकाली उसके बॉइफ्रेंड का नाम था चैंग और चैंग एक फुटबॉल की टीम में था जाओ ने लड़कियों की टीम में साइन अप किया है तो उसे भी चैंग के लिए चीर अप करना पड़ता है जाओ की हलत देखकर उसके फ्रेंड उसे बहुत चिडाते हैं एक सिन आते वक्त हमें यंग भी मिली थी उससे हमने इस पार्सल पर साइन भी ले लिया है सब मिलकर इस पर हसने लगे तबी दोर पर पुलीस आ गए थे जाओ और उसके फ्रेंड को लगता है कि इलिगल डिवीडी उन्होंने बाइ की थी इसी वज़े से पुलीस उन्हें नेने के था वो छोड थी जिस आदमी को इन्होंने मारा था यह उसका ही बैक था इसी वज़े से इने जेल में डाल दिया जाता है इस सिच्वेशन पर वो जेल में भी बहुत हसे है जाओ यहाँ पर यंग से पुछता है कि तुम और तुमारा बॉइफरेंड कैसे मिले थे यंग ने स्मार्ट था जो सिक्यूरिटी यंग को हमेशा से चाहिए थे यह चांग आसानी से दे सकता है जाओ ने रियलाइस किया कि उसका प्यार कितना सेलफिश था उसने कभी भी यंग को क्या चाहिए इसके बारे में सोचा नहीं था वो उसे जरा दूर रहने की कोशिश करता है प मुझे फायरवक्स देखने थे पर वो भी मैं कर नहीं पाई जाओ को फिर आइड़ा आता है वो फायरवक्स लेकर आया और होस्टेल की टेरेस पर जाकर इस फायरवक्स को जला देता है यंग की विश उसने कंप्रीट कर दी थी यह इतना ब्यूटिफुल लग रहा था कि सार कर हॉलीडे प्लान कर रहा था जाओ समझ गया कि उसके साथ उसका चक्कर है चैन ने एक्च्वल में यंग को प्रॉमिस किया था कि अगर फुटबॉल का गेम जीता है तो हॉलीडे पर उसके साथ चलेगा अब इसके बाद हम इसी गेम को देखते हैं और इस गेम को चैन जा करने लग गया था गोल करने के बाद सेलिबरेट करने के लिए चैन उसके पास आया जाओ चान पर बहुत जादा गुसा था क्योंकि यंग उसके बाद मार नहीं रही थी उसने यंग को एक बार प्रॉमिस किया था कि कभी भी वो फाइट नहीं करेगा पर आज उसे लग रह आना तो एक competition में बहुत ही अच्छे से perform करना पड़ेगा आशकल उसके एक अमेर गर्ल्फ्रेंड भी है उसके फ्रेंड उसे एडवाइस करते है कि इस लड़की से शादी कर लेना तुम्हारी लाइफ बदल जाएगी एक दिन ऐसे जहाव अपने फ्रेंड्स के साथ हैंग यंग ने कहा कि fashion सीखने के लिए मुझे अलग country में जाना था पर उसके फादर भीमार पड़ गये तो इस वज़े से इसी country में उसे रहना पड़ा उसने फिर मॉडलिंग ही स्टार्ट कर दी थी जहाव को भी उसका करियर अच्छा लगता है पर हो जाता था यंग जिस चीज में passionate है यही चीज उसे करने चाहिए यानिग fashion designing बातों बातों में जाओ को पता चला यंग एक अलग city में advertisement शूट करने के लिए जाने वाली है वो अपनी girlfriend से break up कर लेता है उसके साथ ही आता है एक दिन यंग की shooting अच्छी नहीं कहीं थी जाओ ने उसे घर पर drop किया और जूज कर लिया था इस बात से बीचारी बहुत ही upset हो गए जाओ उसे cheer up करने के लिए सी के पास light house में लेकर आता है यह इंटर होना मना था तो यंग डर रही थी जाओने का हम already jail जाकर आया हमें क्या डरना सी के पास आकर डारेक्टर को बहुत गालिया देते हैं जाओ की company मे यंग का mood भी बहुत ही अच्छा हो गया था यह जब high school में थे तो अपने सारे moments याद करते हैं यह याद करते हुए जाओ यंग के करीब आ गया था यंग को जड़ा गलत लगता है और यहां से हो चली गए इसके बाद एक विक पीद गया था और इन दोनों ने कुछ भी बा है उन्हें निकालने की कोशिश हो रही है यह वही लोग है जो competition देखने के लिए आ रहे थे जाओ को लगता है कि इनी लोगों में यंग भी होगी वह अब तक शोर नहीं था वो swing pool के पास तो आ गया पर यंग का खयाल उसके मन से जानी रहा था यह competition वह ऐसे ही छोड़कर य मैं फिर से तुम्हें खोना नहीं चाहता यह बात सुनकर यंग भी उसे गले लगा लेती है यंग ने कहा कि हमें competition में वापस जाना चाहिए देखते हैं कि क्या तुम्हें सेकंड चास मिल पाता है यह जाही रहे थे तभी उपर से एक चीज यंग को लगने वाली थी तो उस किसी भी चीज की जरूरत नहीं है इसके बाद इनकी relationship बहुत अच्छे से डेवलप हुई थी एक साथ यह रहने लग गया थे यंग लेट नाइट काम करती तो जाह हमेशा उसे सपोर्ट करता यंग खुश है तो वह भी बहुत ही खुश था स्लोली स्लोली जाह का भी hand record होने लग यह था एक दीन चलते चलते दोनों वेडिंग देस की शॉप तक आये यंग ने इन दोनों के लिए any की थी मैं हमेशा हम दोनों के लिए रिंग करना चाहती थी जाओ उसे प्रॉमिस करता है कि सब कुछ ठीक हो जाने के बाद एक दिन में तुम्हारे लिए डायमंड रिंग लेकर आऊंगा अब जाओ को फिर से स्विमिंग करनी थी इसके बारे में ओपिनियन लेने के लिए वो डॉक्टर के पास आया डॉक्टर उसे कहत पर कहीं भी उसे जॉब नहीं मिलता उसकी फाइनशल सीजुएशन भी बहुत ही खराब हो गई थी यंग को जॉब था वो यहां का रेंट वेगरा पे कर सकती है पर जाओ को बात अच्छी नहीं लगती उसे लगता है कि उसे खुद अपने आपको सपोर्ट करना चाहिए ए इसे मास प्रोडक्शन में उन्होंने डाल दिया है जाओ यंग के लिए खुश था पर इन दोनों के फ्यूचर को लेकर वो वरी करने लगता है एक दिन अपने फ्रेंड से मिलने के लिए गए हुए थे एक फ्रेंड शादी करने वाला था तो यही बात वो यंग और जाओ स शादी कर लेते हैं जाओ को यह मजाग लगा और यहां से चला जाता है आज कल यंग के फादर जरा बिमार थे तो उनकी डेथ हो जाती है इनके सारे फ्रेंड इन्हें मिलने के लिए आये हुए थे जब जाओ फ्रेंड से बात कर रहा था तो गहता है कि अगर मैं मेरे स्कुल में यंग से ना मिलता तो मेरी लाइफ क्या होती वो उसे लाइफ में अच्छा फ्यूचर नहीं दे सकता तो इस वजह से उसे मिलना भी रिग्रेट कर रहा था यह सारी बाते पीछे से यंग ने सुन ली उस वार बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो गयती है मेरे इसकी उसे माफी मांगी फिर सहसा कुछ भी नहीं होगा इस सब प्रॉमिस किया पर फिर भी यंग अब मानने वालों में से नहीं थी यंग जाओ को कहती है कल इंटर्वीव पर जाना अच्छे से ट्राइ करना किसी और के लिए नहीं तो खुद के लिए इसके बाद वो उसक उसे मिलना रिग्रेट करते हो इस बात को मैं जाने नहीं दे सकती अगर हम एक साथ रहे तो हमेशा एक दुसरे को हर्ट करते रहेंगे ये बात वो नहीं चाहती थी अब इसके बाद जहाओ ने अपने खुद के लिए एफ़र्ट डालना स्टार्ट कर दिया वो फिर से कॉल कर लाइफ में आगे बढ़ना चाता था को अपने फ्रेंड से हेल्प लेता है सबने मिलकर एक बोट बूग की और इंशर किया कि जहाओ यहाँ से भाग ना पाए जब वेडिंग डे आता है तो जहाओ बहुत ही जादा डिस्टब हो गया था वो यंग को अपने लाइफ से इस तरीके से जाने नहीं दे सकता नदी से तेरते हुए वो जमीन तक आ गया डारेकलि यंग की शादी पर वो पहुच जाते है यंग के साथ उसकी फ्रेंड्स थी पर जहाओ के फ्रेंड्स उन्हें बाहर लेकर जाते हैं सहाओ ने जब यंग को देखा तो बहुत ब्यूट देने के लिए यंग ने भी अब उसे माफ कर दिया था वो भी उसे थैंक्यू कहती है जो टाइम इन्हों ने एक सास्थ पेंड किया यह दोनों के लिए बहुत स्पेशल था जहाओ यंग को अपनी लाइफ के लिए बेस्ट आफ लग करकर यहां से चला जाता है वो इसे उसकी वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आता है तो तो प्लीजी चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन नाने मत भूलेगा हम वेसे मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और अब अबने आपका खैल रखिया